Welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सुपर टेस्टी होटल स्टाइल अंडा करी, जो कि बहुत ही डिलीशियस बनेगी और थोड़ा सा डिफरेंट इसका टेक्निक है बनाने का। तो चलिए देख लेते हैं झटपट से कि ये अंडा करी मैंने कैसे रेडी की है। तो सबसे पहले मैंने पानी ले लिया है, इसमें पाँच अंडे ऐड किए हैं और साथ ही में थोड़ा सा नमक ऐड किया है ताकि जो अंडे हैं ये जल्दी से कुक हो जाए। तो 10 मिनट तक हम इसे बॉईल कर लेंगे और ठंडा होने के बाद इसके हम छिलटे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में मैं चार चम्मच ऑयल ले रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग ऑयल कम कर सकते हैं, बट इसमें हम एग्स भी फ्राई करेंगे, इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ही ऑयल ले लिया है इसमें। और जैसे ही ऑयल गर्म हो, यहाँ पे हम ये छीले हुए अंडे हैं ये इसमें फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैं आपको एक टिप देना चाहती हूँ। मेरे, मैंने जो अंडे फ्राई किए हैं ये तो नीचे से चिपक चुके थे, बट अगर आप चाहते हैं कि आपके अंडे ना चिपके तो यहाँ पे ऑयल जो है आपका एकदम गर्म कर लीजिए। बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए ऑयल, तो ये जो अंडे ये चिपक रहे हैं ये नहीं चिपकेंगे। तो हम इसको अच्छी तरीके से सब तरफ से फ्राई कर लेते हैं। तो ये तीन से चार मिनट में अच्छे से गोल्डन हो जाएँगे। तो आप इसे चलाते रहिए, नहीं तो आपके जो अंडे हैं ये जल सकते हैं। गैस का फ्लेम जो है आप ये मीडियम रखिए। तो यहाँ पे देखिए परफेक्टली अंडे जो है ऊपर से गोल्डन हो चुके हैं और आप जैसे कि देख सकते हैं कि तले पे जो कुछ अंडे हैं ये चिपक चुके हैं। तो मैंने इसे निकाल लिया है। अगर आप इससे बचना चाहते हैं तो तेल बहुत ज़्यादा गर्म होने दीजिए, उसके बाद में अंडे ऐड कीजिए। तो यहाँ तेल को मैंने छान लिया है। इसी के साथ आधा टेबल स्पून मैंने यहाँ पे ज़ीरा ऐड किया है, तेज़पत्ता ऐड किए हैं दो, एक बड़ी इलायची मैंने ऐड की है, इसके साथ दालचीनी का छोटा टुकड़ा ऐड किया है और मैंने अदरक लहसुन और धनिया का पेस्ट ऐड किया है। धनिया पत्ता मैंने पीस लिया था, टू टेबल स्पून अदरक लहसुन और धनिया का पेस्ट मैंने ऐड किया है। साथ ही में एक मीडियम साइज़ का प्याज मैंने लिया है, इसे भी मैंने मिक्सी में ब्लेंड करके ये भी ऐड किया है। अब हम ढक्कन ढक के इसको पका लेंगे। वीडियो क्लिप नहीं आ पाई है, मैं इसके लिए माफ़ी चाहती हूँ टेक्निकल इशू की वजह से। मुझे लगा वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है बट वो किसी कारणवश रिकॉर्ड नहीं हो पाया है, तो सो सॉरी फॉर that. पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, हम ये प्याज भुन रहे हैं। तो मसाला और प्याज बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। आप देख पा रहे होंगे कि ऑयल जो है ये रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पे मैंने चार हरी मिर्चें ऐड की है और बाकी सूखे मसाले भी हम ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने नमक ले लिया है half table spoon, half table spoon मैंने हल्दी पाउडर लिया है। इसी के साथ धनिया पाउडर मैंने लिया है वन टेबल स्पून, गरम मसाला मैं ले लूँगी वन टेबल स्पून। इसी के साथ यहाँ पे मिर्च मैं ले लूँगी हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ पे मिर्च ली है, आप चाहें तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और बहुत ही अच्छे कलर के लिए हाफ टेबल स्पून मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ले ली है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ इसका और टेस्ट बढ़ाने के लिए, इसे सुपर टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून चिकन मसाला ले लिया है, इसे आप ज़रूर से ऐड करें। अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं और गैस जो है बंद कर लेते हैं।
तो क्योंकि हमें इसमें दही ऐड करनी है और अगर हम गरम-गरम मसाले में दही ऐड करेंगे तो हमारा जो दही है ये फट सकता है। तो इसीलिए हम गैस का फ्लेम जो है उसे बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। दो से तीन मिनट में ही हमारा ये जो मसाला है ठंडा हो जाएगा। तो जैसे ही मसाला ठंडा हो, चार टेबलस्पून मैंने यहाँ पे दही ऐड किया है। ये खट्टा दही है, बहुत ज़्यादा खट्टा भी नहीं होना चाहिए दही। और फोर टेबल स्पून ही आप ऐड कीजिए, नहीं तो ये सब्ज़ी है खट्टी खट्टी बनेगी। इसी के साथ उसी कटोरी से मैंने एक कटोरी पानी भी ऐड किया है। और यहाँ पे गैस का जो फ्लेम है बहुत ही धीमी है। धीमी गैस पे मैं इसे दो मिनट के लिए कुक कर रही हूँ ताकि ये जो हमारा दही है ये फटे नहीं। तो दो मिनट तक हम इसे पका लेंगे। दो मिनट के बाद ये जो अंडे हमने फ्राई करके रखे हुए थे ये हम ऐड करेंगे। और इसमें पानी आप ऐड कर लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पे आधा ग्लास पानी ऐड किया है और इसे हम ढक के पका लेंगे पाँच से सात मिनट के लिए। और यहाँ पे हमारी सुपर टेस्टी अंडा करी जो है ये झटपट रेडी हो जाएगी। तो हम इसे ढककर पका लेते हैं पाँच से सात मिनट के लिए। तो ग्रेवी अगर आप चाहें तो और कर सकते हैं, बट ये परफेक्ट है। तो ये देखिए कितनी यमी ये हमारी सब्ज़ी लग रही है अंडा करी। तो आप इसे ज़रूर से एक बार ट्राई करके देखिए। यहाँ पे मैंने धनिया पत्ता भी ऐड किया है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. प्यार से बनाइए, मज़े से खाइए। और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ ही में बेल बटन भी दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आते रहें। Bye bye and take care. Thanks for watching.